दोस्तों आज हम देखेंगे Python में आप किसी भी number का एक table कैसे print कर सकते हैं अगर मैंने आपसे कहा मुझे 5 का table करवा के दीजिए तो आपका output 5 का table हाना चाहिए that is 5 into 1 equals to 5, 5 into 2 equals to 10 and so on किसी प्रकार से अगर मैंने number change किया तो आपको बेना code change किया हुए तो मुझे output शो करना है तो अगर इस प्रकार का program है that is to input a number and print its table अगर आपको किसी भी number का table print करना है और that to dynamically याने ही तन टाइम पे user आपको एक number input देगा और उस number का आपको table print करना है उसकी coding आज हम देखने वाले हैं इसलिए वीडियो को शुरू करते है बटस के पहले चैनल को सब्स्राइब करना ना भूले है तो दोस्तों मैं आप किसी भी code एडिटर का यूज कर सकते हैं programming में कोई भी changes नहीं होने सबसे पहरे जैसा कि हमारे क्वेशन में बोला गया है राइट प्रोग्राम तो इन्पुट अनमबर हमें एक नमबर इन्पुट लेना होगा उसके लिए मैंने एक वेरीवल ले लिया एन जाहकर प्रोप्र करूंगा है उसके बाद हम हमारा मैसेज देना चाहेंगे यूजर को या एट इस लान में में यूजर को एक मैसेज दिया enter a number user जो भी number प्रेस करता है वो integer में convert होगा और integer में convert होने के बाद वो number store होगा n में यानि अब हमें n का table print करना है और हम जानते हैं किसी भी table में one से लेकर ten term से आते हैं यानि जैसे कि five into one equals to five five into two equals to ten आखरी term होगा five into ten equals to fifty हर टेबल जो है वो सिर्फ ten टाइम से एक्जिक्यूट होता है इसलिए हम याप यूज करेंगे फॉर लूप और हम चाहते हैं हमारे जो लूप है वो ten times run करें अगर हम सिर्फ टैन लिखते हैं तो हमारे लूप जो है वो जिरो से स्टाट होगा मैं चाहता हूं मैरा जो लूप है वह बन से स्टाट हो लिखेंगे बन कॉमों लिखा यहाँ पर और I in range 1 to 11 यानि और I start होगा 1 पे और end होगा टैन पे अवरी टाइम जो आई है वो multiply होगा n के साथ यहां कि n into i यहां पर हम simply लिख सकते हैं print n into i number को आपको simply multiply करना है i से for example number मैंने लिया five first time यहां पर multiplication होगा n into i that is five into one second time जब भी लूप execute होगा यहां पर calculation होगा five into two five into three and so on यह हमारा code ready है बट अब कुछ changes करेंगे और changes करने के पहले एक बार देखेंगे रंगे बटन पर करते हैं आप देख सकते हैं उपर डालोग बॉक्स आ चुका है और मेरा मैंने दिया था एंटर अ नंबर वो यहां पर लिखा हुआ है मैंने यहां पर नंबर दिया seven और इंटर प्रेस करेंगे आप आउट्पूट देख सकते हैं यहां यहां आउट्पूट चाहिए seven इंटु वन इक वास्टू इक वास्टू फॉर्टिन यह एक complete table के रूप में हमें देखना चाहिए अब हम करेंगे इसकी formatting के लिए जैसा कि हम जानते हैं हम जो भी नंबर दें वो शुरू में होगा अगर हमने seven दिया तो seven into one seven into two seven two three इस प्रकारते होना चाहिए सबसे पहले हमें लिखना होगा उस नंबर को लेट इस इंटू का जो सिंबल है वह कॉंस्टेंट है इंटू आई जो कि हमारा एक्जिक्यूट करेंगे अगें एंटर नंबर देख सकते हैं यहां पर ट्वेल्ट होगा प्रोस को हम ने लिखा था डबल पोट में यह क्रॉस काम कर रहा है यहां पर क्योंकि आई एक लूप का वेरियेबल है पर इसकी वैल्यू एवरी सक्सेसिव लूप चेंज होती रहाएंगी वन से लिकार टैन तर यहां पर देख सकते हैं वन टू त्री पॉर एंड सो ओन पिर आता है यहां पर इक्वल टू इक्वल टू भी सभी में कॉंस्टेंट है इसलिए हमने वसे लिखा डबल कोट में और लास्ट है एन इंटु आई सिंबल ट्वेल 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 ट्रू ट्रू तो इस प्रकार से आप कोई भी डायनामिक प्रोग्राम बना सकते हैं इसमें आप यूजर से इंपुट ले सकते हैं और अपने अकॉ यूज़ करेंगे यहां पर एन इक वस्टो इंट यूजर को मैसेज़ आएगा लाकिस इंटरा नंबर से पहले हम यूजर से एक नंबर इंपुट ले लेंगे और वह स्टोर होगा एन बेरियेबल अब हमें फैक्टोरियल चाहिए एन का यह नहीं पता उन्हें बता दूं फैक्टोरियल का मतलब क्या होता है अगर हम लिपने हैं इसका मतलब होता है तो इसी प्रकार से अगर आपको बोले रेंगे इनकालना है तो आपको बन से लेकर ना होगा अगर आप उसकेस में मुझे एंड का निकाल ला तो बुझे वां से लिए होता जाएगा और हर नंबर के बीच में गैप है और आइं रेंज यहां पर मेरी जो रेंज है हो स्क्राइल होगी स्क्राइब होती है उस नंबर पर लिखेंगे एक गामीशा एक कम चलता है अगर आप यहां लेवन लिखने तो यह एक टाइम से लिए का आपर हमें आपको लिखना होगा प्रक्राइब का फॉर्मिला जो की है एक्टोरीयल इकवर्स टू टू इंटू इच इंड एवरी सक्टेसिव टाइम्स आपे उस नंबर को फैक्टोरियल से मल्टिप्लाइब करना है अब अगर इस कोडिंग को समझे है उस यह फॉर्मिला एक्जिक्यूट होगा जो कि है f equals to f into i और फॉर्स ताइम हम जानते है f की value 1 है i की value भी 1 है first time f will be 1 second time जब यह loop execute होगा i की value 2 हो चुकी है but f अभी भी 1 है second time यहाँ पर execution होगा f equals to 1 into 2 which will be 2 3rd time जब भी execute होगा अब यहाँ पर execute होगा f equals to 2 into 3 which will be 6 and so on इस पकार से हमारा complete for loop execute होगा for loop के बाहर आने के बाद हम प्रिंट करेंगे यहाँ पर message आप देना चाहें यहाँ पर message देना चाहता हूं प्रिंट करना चाहूं प्रिंट करना चाहूं प्रिंट करने होंगे यहाँ पर इसमें थोड़े इस प्रकार से हमें code को change करना होगा अगेन मैं से run करूंगा नम्बर दिया फिर से 5 एंटर आपको देख सकते हैं factorial of 5 is 120 factorial of a constant message जिसे हमने लिखा double quotes में n कभी भी change हो सकता है इसलिए without double quotes रहेगा is a constant message again यह रहेगा double quotes में और f different करता है हमने n के उपर लुकिया है changeable है इसलिए हमने f को भी लिखा without double quotes इस पतर से हम calculate कर सकते हैं factorial of any number और हमरा आज का तीसरा प्रोग्राम है और प्रोग्राम तो print all odd numbers from 150 to 300 के बीच में जिदने ही odd numbers है हमें उन सभी को print करना है इसके लिए हमें किसी भी input की ज़रत नहीं है क्योंकि question में clearly बोला गया है 150 to 300 के range में ही हमें output देना है उन्टे हम यूज करेंगे for loop का लिखेंगे for i in range page हमें question में बता दी गई है 150 से 300 150 के बाद जो पहला odd number है that is 151 300 के पहले जो odd number है वो है 299 बढ़ हमें आप यूज करेंगे 300 को कि यहने देखा है follow हमेशा step का कॉमा देने के बाद हमें यहाँ पर जो third चीज इस बार additional देनी होगी that is step 151 के बाद stepping हो दो की अभी हमें दूसरा odd number में लेगा इसमें यूज करेंगे अब इसे एक्जिक्यूट करके देखेंगे हम देखेंगे 151 153 155 157 यह पूरे के पूरे odd numbers है अपके 300 300 कुछ जादे ही range हो चुकि है मैं आप इसे करना होगा 200 इसे एक्जिक्यूट करेंगे यह हैं नमबर आपको इसमें सभी even numbers देखने हैं आपको 151 को चेंज करना होगा 50 से अब हमारे जाद नमबर है वो स्टार्ट होगा 150 से एंड होगा 200 पे प्रितागे लप आफ तू करेंगे अब देख सकते हैं 152 और इस प्रिंट करवा सकते हैं odd and even numbers in between any range I hope आपको यह वीडियो पसंद आया होगा और अगर आपके पास कोई भी क्वेश्चन्स हैं या पि कोई भी प्रोग्राम है जो आप बनाना चाहते हैं आप हमसे झाल झाल